Hello and welcome friends और YouTube channel technical expert hackers और स्वागत है आप सभी का ethical hacking की इन प्रैक्टिकल क्लासेस में। Friends लास्ट का जो टॉपिक था वो ज़्यादा बड़ा ना हो इसलिए मैंने इनकम्प्लीट छोड़ दिया था, उसे आप इस क्लास में समझ सकते हैं क्योंकि उसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस रह जाते हैं। फिर वो जो क्लास थी एक घंटे की हो जाती है और काफ़ी लेंथी हो जाता है इतने बड़े वीडियो को देखना, इसलिए मैंने इसे छोटे पार्ट में कन्वर्ट किया है। तो Friends जो टॉपिक था हमारा लास्ट टाइम का वो चल रहा था पोर्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कैसे करते हैं। तो Friends अलग-अलग तरीके थे जिनके ज़रिए हम पोर्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं और आज की इस क्लास में हम <clears throat> जानने वाले हैं कि पोर्ट्स को सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी जो उसमें रह गई थी वो ये थी कि किसी भी, जैसे कि पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस पोर्ट्स होती हैं तो किसी भी पोर्ट का वर्क क्या है ये हम कैसे जानेंगे और उस पोर्ट के जरिए कोई भी हैकर कंप्यूटर में एंट्री कैसे करता है, अगर वो पोर्ट ओपन है तो हम उसे close कैसे करें। तो ये कुछ बेसिक क्वेश्चन रह गए थे उस क्लास के अंदर जिन्हें हम अब क्लियर करने जा रहे हैं। Friends ethical hacking है तो आपको इन चीज़ों के बारे में पता ही होना चाहिए कि पोर्ट्स को ओपन जो पोर्ट्स हैं उन्हें हम कहाँ से close कर सकते हैं और किसी भी पर्टिकुलर पोर्ट का काम कैसे हम देख सकते हैं। तो Friends आइए जानते हैं इसके बारे में प्रैक्टिकली। सबसे पहले हम जानेंगे कि किसी भी पोर्ट के बारे में अगर हमें इंफॉर्मेशन लेनी है तो कैसे हम लेंगे। तो Friends इसके लिए सबसे पहले हम चलते हैं गूगल पे। तो you have to click on Google और यहाँ पे आपको टाइप करना है कोई भी पोर्ट का नंबर। तो पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस पोर्ट होती हैं और अगर आप जानना चाहते हैं किसी भी पोर्ट का काम क्या है और हैकर्स उस पर किस तरह से अटैक करेंगे तो आपको लिखना है पोर्ट 135। तो Friends सॉरी मैंने यहाँ पे लिख दिया पोर्ट 135, तो इसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आ जाएगी। Friends आप यहाँ पे देख सकते हैं पोर्ट 135 मैंने लिखा है यूज्ड फॉर। आप यहाँ आसानी से समझ सकते हैं। मैं इसे राइट क्लिक करके न्यू टैब में ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है। तो किसी भी पोर्ट के बारे में अगर आपको जानना है तो साइट इज़ ओपनिंग ये आपको शो कर रहा है। Friends अगर इसे ध्यान से देखा जाए तो इसका जो मेन प्रोसीजर है आप यहाँ देख सकते हैं रिमोट प्रोसीजर और प्रोटोकॉल ये दिखा रहा है 135 पोर्ट पे जो प्रोटोकॉल है वो टीसीपी और यूडीपी प्रोटोकॉल है। इस सर्विस है आईओसी सर्विस है और इसका सोर्स भी दिया हुआ है। तो इसके अलावा इसके बारे में डिटेल्स दी हुई हैं साइड में। अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें इंफॉर्मेशन मिल रही है remote procedure call port 135 is used in client and server application. तो इसका जो मेन पर्पज है क्लाइंट और सर्वर। तो Friends इसके लिए आपको पहले इसकी वर्किंग को समझना होगा। अगर आप किसी भी कंप्यूटर पे कोई भी हैकर जब अटैक करता है और उसे पता चल जाता है कि कौन-कौन सी पोर्ट्स ओपन हैं तो उसके बारे में सबसे पहले वो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करता है कि उस पोर्ट का काम क्या है और उस पोर्ट का जो काम हो उसी तरह का वायरस, ट्रोजन या कोई भी फाइल या कोई भी ऐसा तरीका वो ढूंढता है जिसके ज़रिए उस पोर्ट के ज़रिए वो उसमें एंट्री कर सके। तो होप सो Friends ये आपकी समझ में आ गया होगा कि किसी भी पोर्ट की जो जानकारी है वो हम कैसे कलेक्ट करते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे पोर्ट नंबर लिखना है, जैसे कि सेकंड पोर्ट थी 149, मैं उसके बारे में लिख देता हूँ। तो उसकी जो इन्फॉर्मेशन है आप उसे देख सकते हैं कि पोर्ट नंबर 149 का वर्क क्या है। ये पूरा डिटेल वाइज आपको सारा का सारा प्रोसीजर बताएगा और किस तरह से वो वर्क करता है, किस तरह के उस पर अटैक हो सकते हैं, ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप नेट से डायरेक्टली ले सकते हैं। क्योंकि Friends अगर पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस पोर्ट्स के बारे में एक एक करके सबके बारे में बताया जाए तो आप समझ सकते हैं कि कितना ब्रॉड डेटाबेस हो जाता है। लेकिन ये एक बहुत आसान तरीका है किसी भी पोर्ट के बारे में जानकारी लेने का। तो Friends ये था हमारा पहला स्टेप जिसमें हमने आपको बताया कि किसी भी पोर्ट के बारे में उसका क्या पर्टिकुलर वर्क होता है वो जानना और उसी के हिसाब से अटैक को तैयार करना, वो लोग कैसे करते हैं। तो Friends अब बात नंबर दो वो ये है कि ठीक है, अगर हमें पता चल जाता है किसी भी कंप्यूटर में या हमारे खुद के कंप्यूटर में या टारगेट सिस्टम के अंदर कोई भी पोर्ट ओपन है और हम उसे सिक्योर करना चाहते हैं, वो हो सकता है गलत हो जिससे कि अटैकर उसका फ़ायदा ना उठा पाए, तो आप उस पोर्ट को close कैसे करेंगे, ये सारी इन्फॉर्मेशन कहाँ से हमें मिलेगी। तो Friends इसके लिए एक दूसरा तरीका है। सबसे पहले हमें अगर सभी पोर्ट्स के बारे में जानना है तो सबसे पहले हमें जाना होगा कंट्रोल पैनल के अंदर। तो Friends चलिए शुरुआत करते हैं कंट्रोल पैनल। तो हमें जाना होगा कंट्रोल पैनल में और कंट्रोल पैनल में जाने के बाद हमें क्लिक करना है विंडोज़ firewall. तो Friends जो भी open ports हैं उनकी इंफॉर्मेशन हमें यहाँ से आसानी से मिल जाएगी और अगर आप किसी भी पोर्ट को close करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। Friends बहुत ही इम्पोर्टेंट ये टॉपिक है और बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ज़्यादातर online वीडियोज़ में कई बार आपने देखा होगा, अगर कहीं भी online क्लासेस आपको मिल रही हैं, फ्री हैं अगर वो, तो कई चीज़ें बीच में से रह जाती हैं। हालांकि इनमें भी बहुत कुछ है, बहुत ब्रॉड कॉन्सेप्ट है जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, पर फिर भी हमारी कोशिश ये है कि हम आपको कम से कम जो टॉपिक्स हैं वो तो क्लियर कराएं। जैसे कि पोर्ट्स की बात चल रही थी तो पोर्ट से इन्फॉर्मेशन कैसे कलेक्ट करते हैं, क्या उनका मेन पर्पज़ है, हैकर्स उनसे क्या कर सकते हैं, या फिर अगर कोई open ports है तो उसे हम close कैसे करेंगे, ये सारा कुछ हमें पता होना चाहिए। तो Friends जैसे ही आप कंट्रोल पैनल में जाएंगे और विंडोज़ firewall पे क्लिक करेंगे, यहाँ एक ऑप्शन आता है एडवांस सेटिंग, तो आपको क्लिक करना है एडवांस सेटिंग्स पे।
एडवांस सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे जो एडवांस सेटिंग के ऑप्शंस हैं वो ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओपन है और यहाँ पे दो तरह के ऑप्शंस आ रहे हैं, इनबाउंड रूल्स और आउटबाउंड रूल्स। तो इनबाउंड रूल्स पे जब भी आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं ये आपको बताएगा कौन सी सर्विसेज हैं वो इनेबल हैं, उनका एक्शन क्या है और किस लोकेशन पे वो काम कर रही है। Friends, जिन पे जो टिक मार्क है ग्रीन कलर का, ये शो कर रहे हैं कि ये सर्विसेज फ़िलहाल रनिंग में है और जो ग्रे कलर के मार्क में है that means वो डिसेबल है। तो Friends, अगर कोई भी सर्विस के बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं कि वो कौन सी पोर्ट पे रनिंग में है तो आपको जस्ट डबल क्लिक करना है और डबल क्लिक करने के बाद उसका जो पोर्ट नंबर है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं जैसे कि प्रोटोकॉल का नाम आ रहा है, प्रोटोकॉल का नंबर आ रहा है। तो इस तरह से पोर्ट नंबर भी आपको जानने को मिलेगा कि वो सर्विस किस पोर्ट पे चल रही है। तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा। अब आपको जो भी पोर्ट यहाँ से close करनी है तो उसके लिए देखिए Friends, साइड में ऑप्शन होता है डिसेबल रूल, तो उस चीज़ को आप डिसेबल कर सकते हैं। जो भी सर्विस आपको लग रही है कि वो सुटेबल नहीं है या फिर उससे कोई फ्यूचर में हानि हो सकती है तो आप उस ही जिस भी पोर्ट पे जो सर्विस चल रही है उसे close कर सकते हैं। Friends, काफ़ी सारी सर्विसेज हैं, तो ये तो करंट वाली सर्विसेज हैं जो कि मेनली है। यहाँ से आपको आसानी से पता चल जाएगा कि वो रनिंग में है या डिसेबल है और इतनी सर्विसेज को आप आसानी से चेक कर सकते हैं और उसके बाद आप उसे डिसेबल कर सकते हैं। तो Friends, ये वो तरीका था जिसके ज़रिए हम किसी भी पोर्ट के बारे में उसे इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं जैसे आप ग्रे पे करते हैं तो यहाँ इनेबल ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो जाता है, यानी कि ये सर्विस अगर आप इनेबल करना चाहते हैं तो आप इनेबल कर सकते हैं और डिसेबल करना चाहते हैं तो आप डिसेबल कर सकते हैं। Friends, ब्रॉड कॉन्सेप्ट है, इसमें भी अभी बहुत सारी चीज़ें रह जाती हैं, लेकिन फ़िलहाल की क्लास में आप समझ गए होंगे कि किसी भी सर्विस को, पोर्ट नंबर्स को कैसे हम इनेबल और डिसेबल करते हैं। Friends, होप सो आपको ये वीडियोज़ पसंद आया होगा और हमारी कोशिशें हैं आपको हम इससे भी बेहतरीन वीडियोस प्रोवाइड करते रहें। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसे वीडियोस आपको लगातार मिलते रहें तो प्लीज़ जुड़े रहिए टेक्निकल एक्सपर्ट हैकर्स के साथ और आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.